साल 2022 चुनावी सफलताओं के लिहाद से बीजीपी के लिए काफी शांदार रहा इस साल साथ राज्यों में विधान सबाद चुनाव हुए जिन में से पांच बीजीपी जीतने में काम्याब रही नए रिकॉर्ड भी बने लेकिन अब 2023 काफी महत्वपून रहने वाला है क्योंकि 2023 में होने वाले चुनाव 2024 लोकसभा चुनाव की दशा और दशा तै करेंगे फिर चाहे वो बीजीपी के लिए हो या फिर कॉंग्रिस के लिए एक बार पहले 2022 के चुनावी नतीजों पर भी नजर डाल लेते हैं भारती जनता पार्टी ने अपने गड़ गुजरात में रिकॉर्ड तोड जीत हासिल की वहीं उत्तर प्रदेश, उत्राखंड और मनिपुर में दोबारा शांदार भहमत के साथ सरकार बनाई गोवा में भी बीजबी दोबारा से सरकार बनाने में काम्याब हो गई लेकिन बीजबी को हिमाच्र प्रदेश में कॉंग्रेस के हाथों हार का सामना करना पड़ा बीजबी इस पहाडी राज में हर पांच साल में सरकार बदलने के रिवाज को बदल पाने में काम्याब नहीं हो पाई वही पंजाब विधानसवा चुनावों में आम आदमी पार्टी बाजी मार गई अब आगे 2023 के चुनाव हैं जो बहुत हद तक ये साबित कर देंगे कि कॉंग्रेस फिर से मजबूती की राह पर आएगी या फिर बीजबी कॉंग्रेस मुक्त भारत बनाने के अपने सपने को काम्याब करने की ओड़ बढ़ जाएगी दरसल 2023 में राजस्थान, चतिसगर, मद्यप्रदेश, करनाटक, तेलंगाना, त्रिप्रवा, मेगालिय, नागालैंड, मिजोरम और जमुकश्मीर, सहित, जिन राजियों एवं केंद्र शासित प्रदेशों में विधानसभा चुनाव होने हैं उनमें से तेलंगाना और जमुकश्मीर को छोड़ कर, जादतर बड़े राजियों में बीजेपी का सीधा मुकाबला कॉंग्रिस से है राजस्थान और चतिसगर में कॉंग्रिस की सरकार है, जिसे सत्ता से बाहर करने के लिए बीजेपी पूरी कोशिश कर रही है करनाटक और मर्देपरदेश में, 2018 के विधानसवा चुनाव में बीजेपी को हार का सामना करना पड़ा था लेकिन बीजेपी ने बाद में सरकार बना ली लेकिन क्या पार्टी सत्ता बचा पाएगी, ये तो देखने लायक होगा 2023 में तेलंगाना में भी विधानसवा चुनाव होना है, जहां वर्तमान में BRS की सरकार है CM चंदरशेगर राओ लोकसवा चुनाव के लिए देशभर में बीजेपी के खिलाब सभी विरोधी दल को एकजुट करने की मुहीम में लगे है इसलिए बीजेपी उनके गड़ में उन्हें बड़ा जटका देना चाहेगी 2023 में तरिपुरा, मिभाले, नागालैन और मिजोरम में भी विधानसवा का चुनाव होना है त्रिपुरा में वरतमान में BJP की सरकार है मिघाले और नागलाइड में भी BJP समर्थित सरकार सत्ता में है तो वहीं मिजोरब में मिजो नेशनल फ्रेंट की सरकार है मीडिया रिपोर्ट की माने तो 2023 में होने वाले इन चुनावों की रणनीती तैय करने के लिए जनवरी में ही बीजेपी अपनी राश्ट्री कारिकरणी की बैठक कर सकती है सूतरों के मताबिक इस बैठक में आगामी विधानसवा चुनावों के लिए विस्तरित रणनीती तैयार की जा सकती है इन तमाम राज्यों में बीजेपी अपने सबसे लोगप्रिय चेहरे प्रधानमंतरी नरेंद्रमोदी की लोगप्रियता का जादा से जादा राजनितिक लाब लेनी की कुशिश करेगी और इसी रणनीती के तहट 2023 में प्रधानमंत्री खुद इन राज्य में जादा से जादा कारिक्रम और रैलियां करते हुए नजर आएंगे हाला कि ये भी देखा गया है कि विधान सबाचुनाव और लोकसबाचुनाव के नतीजों में बहुत अंतर रह जाता है अब सब्सक्राइब और फॉलो करना न भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस न करें तो जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए योस 24